इंदौर में वार्ड बहत्तर से भाजपा के योगेश गेंदर को मैदान में उतारा गया था, जिसके बाद उन्होंने वार्ड में जीत दर्ज कर भाजपा का परचम लहरा दिया है। इस पर उनका कहना है कि भाजपा के वरिष्ठ कार्यकर्ताओं के दम पर यह जीत हासिल हो पाई है। इसके साथ ही योगेश गेंदर का कहना है कि वार्ड में कई पुरानी कॉलोनियां हैं जिन्हें नए सिरे से विकसित किया जाएगा। इसके साथ ही उनका कहना है कि वो जनता से किए सभी वादों को पूरा करेंगे। इस पर वार्ड बहत्तर से नवनिर्वाचित पार्षद प्रत्याशी योगेश गेंदर से खास बातचीत की हमारे संवाददाता धर्मेंद्र यादव ने।
वार्ड बहत्तर से गेंदर जी इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। यहाँ पर उन्होंने एक ऐतिहासिक बढ़त यहाँ पर ली थी और उसके साथ अब बीजेपी के प्रत्याशी बन चुके हैं, महापौर अपना पार्षद प्रत्याशी यहाँ बन चुके हैं बीजेपी के।
पाँच सौ अट्ठावन, आठ सौ अट्ठावन, सॉरी, आठ सौ अट्ठावन।
और आने वाले समय में किस प्रकार की प्राथमिकताएं रहेगी आप लोगों की, पूरे वार्ड में क्या लगता है आपको, क्या क्या काम बाकी है?
मेरी सर्वप्रथम प्राथमिकता रहेगी, मैं जिस क्षेत्र में चुनाव लड़ा वार्ड क्रमांक बहत्तर, पूरा प्रबुद्ध जनों को जो इस देश को दिशा देने वाले, मार्गदर्शित करने वाले आदर्शवान लोग वहाँ निवास करते हैं। मेरी सबसे पहले प्राथमिकता रहेगी कि वहाँ क्या है कि जितनी भी कॉलोनियाँ हैं वो पाँच दशक छः दशक पुरानी कॉलोनियाँ विकसित हुई है, उनके संपूर्ण नवीनीकरण की मेरी प्राथमिकता रहेगी। ड्रेनेज को संपूर्ण रूप से नवीनीकरण करना है, पेयजल की व्यवस्था दुरुस्त करना है और जो वहाँ उद्यान है उनका नवीनीकरण करना है। पूरे शहर में जो एक आदर्श वार्ड के रूप में जाना जाता है लोकमान्य नगर, उसको मैं आदर्श वार्ड बनाने का प्रयास करूँगा।
रोचक मुकाबला रहा है कि जीत का पूरा सहरा है जो किसके सर बांधेंगे आप?
मैं जीत का सेहरा मेरे संगठन के पूरा श्रेय मेरी जीत का मेरे संगठन को है, जिनने एक हारे मुकाबले को जीत में परिवर्तित किया है। हमारे नेता मालिनी गौड़ साहब हैं, तुलसी सिलावट जी हैं, हमारे संगठन के हमारे नगर अध्यक्ष जी हैं, गौरव जी हैं, और हमारे सभी वहाँ के जो हमारे स्थानीय कार्यकर्ता भारतीय जनता पार्टी के ज्येष्ठ कार्यकर्ता है, नेतागण हैं, सभी ने एकजुट होकर पूरी ताकत से इस चुनाव को लड़ा है और उसी परिणति हम लोग आज यहाँ विजयी हुए हैं।
चलिए, यहाँ पर जो जीत का श्रेय है यहाँ कहीं ना कहीं कार्यकर्ता और जो संगठन के लोग हैं उनको दिया गया है और आने वाले समय में भी जो कार्यकर्ताओं के काम होंगे, संगठन का काम होगा, वो सबसे पहली प्राथमिकता पे ये गेंदर जी के लिए रहेगा। इंदौर से ओवर टू स्टूडियो।